अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंती सब्सक्राइब कीजिए और साथ में और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी तबादीजिए ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुचेंगे यह है दोस्तों All New 2020 Hyundai i20 Esta Optional Variant जहां तक इसकी प्राइसिंग की बात करें तो इसकी प्राइस जाती है 9.20 लाइक एक्सोरूम प्राइस दिल्ली वहीं इसकी ओन्डूर प्राइस है 10.30 लाइक New Hyundai i20 की प्राइस जाती है 6.79 लाइक टू 11.17 लाइक एक्सोरूम प्राइस दिल्ली 3rd generation i20 काफी चेंज हो चुकी है जहां तक इसकी डिजाइन की बात करें तो Front profile में Headlamp यूनिट में आपको दिया गया है i20 की Emblem, Daytime Running Light, Projector Headlamp और Tone Indicator की Combination जैसे कि आप यहां पे देख पारे हो नीचे Fog Lamp यूनिट में ट्राइंगलर से Piano Blackfinish में Projector Fog Lamp दिया गया है और वहीं Front Grill की बात करें तो बहुती सांदार Hexagonal Piano Blackfinish में दिया गया है बीच में Hyundai का Logo, Number Plate की जगो और इसके साथ ही जहां तक Skit Plate की बात करें तो वहां पे भी आपको Piano Blackfinish दिया गया है जो कि इसके Front Profile को काफी Enhance कर देते हैं Side Profile कुछ इस तरह का है अच्छे से Check Out कर लीजिगा Break की बात करें तो Front में Disc and Rear में Drum Break दिया गया है Suspension की बात करें तो Front में Make for Substrut and Rear में Couple Torsion Beam XL प्रोबाइट किया गया है चलिए बात कर लेते हैं Dimensions की Length दिया गया है 3995mm Width 1775mm Height 1505mm Wheel Base 2580mm Crown Clearance 170mm Boot Space 311 Liter Huel Tank दिया गया है 45 Liter Side Profile में दिया गया है Character Lines और B Pillar पुरी तरह Blackout किया गया है Grab Handle आपको Chrome Garnish में दिया गया है वहीं आपको मिलते हैं इसमें 16 Inch के Dual Tone Diamond Cut Alloy Wheel और Wheel Size है 195 55 R16 ORBM दिया गया है Body Color और LED Tone Indicator के साथ Which is Electrically Adjustable and Foldable वहीं आपको इसमें मिलते हैं बहुती सांदार Electric Sun Rope जैसे कि आप यहां पे देख पार हो और इसके Side Profile में बहुती सांदार Skit Plate Piano Black Fnish में I20 के Emblem चलिए आप बात करते हैं Rear Profile की तो बहुती सांदार LED Jet Saved Tail Lamp Provide के गया है जिसमें I20 के Emblem आपको देखने को मिलता है वहीं इसमें Crown का काम भी यहां पे आपको देखने को मिलता है Piano Black Fnish दिया गया है Tail Gate के बीचों बीच आपको Hyundai का Logo और इसका Tail Lamp Unit भहुती सांदार इसके Rear Profile को Enhance कर देते हैं सबसे उपर आपको Saakfin Antina High Mounted Stop Lamp Rear Wiper and Defogger प्रोवाइट किया गया है और Tail Gate के Left Side I20 की बैजिंग और Right Side Asta की बैजिंग यहां पे प्रोवाइट किया गया है और Reverse Parking Sensors मिल जाते हैं दोनों और Reflectors दिया गया है और Rear Bumper के सबसे नीचे आपको Piano Black Face में Skid Plate देखने को मिलता है जो कि इसके Rear Profile को और भी Enhance कर देते हैं और इसमें Floating Group Design और इसके Integrated Spoiler के दोनों और Piano Black Face में Spreds देखने को मिलता है चलिए आप बात करते हैं इसके Interior की तो यहां पे आपको Keyless Entry प्रोवाइट किया गया है और इसके Front Door में आपको Power Indoor के Control और Bum के Control यहां पे प्रोवाइट किया गया है काफी सांदार इसका Black Finish दिया गया है इसमें जैसे कि आप यहां पे देख पार हो और Bum आपको Electrically Adjustable and Foldable यहां पे प्रोवाइट किया गया है वन लीटर का बोटर होलडर और Bum के Just Inside आपको यहां पे ट्वीटर प्रोवाइट किया गया है नीचे Bose का Speaker और इसमें 7 Speaker आपको मिल जाते हैं Fabric का Bose इसमें प्रोवाइट किया गया है और Rear Passengers के लिए Headroom के लिए यहां पे आप देखें करब दिया गया है जिससे आपको Headroom की कोई भी कमी नहीं खलेगी और इसके Dashboard लियाओट एक बार अच्छे से चेक आउट कर लिजीगा काफी प्रीमियम रहने वाला है इसका Dashboard लियाओट और एक बार चेक आउट कीजिए इसका की जैसे कि आप यहां पे देख पा रहे हो काफी प्रीमियम की यहां पे दिया गया है जिसमें Lock, Unlock, Boot, Opener का बटन और इसके Center Console में आपको प्रोवाइट किया गया है बहुत ही सांदा 10.25 इंच का Floating Touch Screen Infotainment System जो की सपोर्ट करने वाला है, Apple CarPlay, Envato, Bluetooth Connectivity, Navigation, Radio FM, Aux and USB को और इसके अलावा इसमें आपको Blue Link Connected Features भी प्रोवाइट किया गया है और Electric Sunroof की Control यहां पे दिया गया है Center में जिससे आप यहां पे Close और Open कर सकते है Electric Sunroof को काफी Premium Features में से एक है Steering Wheel की अगर हम बात करें तो यहां पे Silver Finish में, Leather Finish में, 4 Spoke आपको यहां पे Steering Wheel प्रोवाइट किया गया है जिसके Left Side Audio Mounted Control and Right Side प्रोवाइट किया गया है Cruise Control की सुभी दा Steering Wheel के ठीक Right Side दिया गया है Push Start Stop Button इसके लावा Instrument Cluster के अगर हम बात करें तो इसमें Totally Digital Instrument Cluster प्रोवाइट किया गया है जिसका Interface कुछ इस तरह रहने वाला है जिसके Left Side, Speedometer, Right Side, Arpemeter और बीच में M.I.D. दिया गया है जिसमें आपको Drive Assist Related सारी Information मिल जाती है Rear Passengers के लिए Rear AC Wind यहाँ पे प्रोवाइट किया गया है और इसके अलावा इसमें USB Mobile Charger और Center Console में आपको Arm Rest और उसके नीचे आपको Storage प्रोवाइट किया गया है जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो और इसके लावा यहाँ पे आपको Portable Virus Protected Air Purifier भी प्रोवाइट किया गया है जैसे कि आपने Hyundai Venue में भी देखा होगा और इसके Center Console में इसके लावा आपको 5-speed Manual Transmission उसके आगे आपको Mobile Charger के लिए USB Charger Port और Automatic Climate Control यहाँ पे प्रोवाइट किया गया है डिस्प्ले के साथ काफी सांदार इसका लुक यहाँ पे रहने वाला है Close Look दिखा देता हूँ जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो वहीं Globe Box इसमें Cool Globe Box आपको यहाँ पे प्रोवाइट किया गया है जिसमें काफी Enough Space आपको मिल जाते है वहीं इसके AC Wind काफी यहाँ पे Horizontal Lining यहाँ पे दिया गया है जो कि इसके Interior को काफी एरांस कर देते है Core Passenger Side Vanity Mirror प्रोवाइट किया गया है वहीं Center में दिया गया है आपको Sun Glass Holder उसके साथ Cabin Light और यहाँ पे आपको Electric Sun Loop के Control यहाँ पे प्रोवाइट किया गया है Driver Side कोई भी Vanity Mirror प्रोवाइट नहीं किया गया है वहीं इसके Rear Seats और Rear Cabin Comfort की बात करें तो Leg Room आपको काफी सांदार यहाँ पे देखने को मिलता है जैसे कि आप यहाँ पे देख पारे हो वहीं Head Room की बात करें तो उसकी भी यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है और Rear Seats से भी Front Dashboard यहाँ पे चेकाउट कर लीजीगा इसके साथ ही आप Electric Sun Group को भी चेकाउट कर लीजीगा Rear Seats से और सेंटर में दिया गया है Cabin Light और कापी अच्छी कासी और यहाँ पे Grab Handle दिया गया है चारों उर जैसे कि आप यहाँ पे देख पारे हो Day Night IRBM प्रोवाइट कर गया है और बूट गेट पे Grab Handle आपको प्रोवाइट कर गया है यहाँ पे आपको दिया गया है पार्सल ट्रे और लेट साइड बोस का स्पीकर चेकाउट कर लीजीगा राइट साइड दिया गया है बूट लैंप और ग्रॉसरी हुक और इसके साथी स्पेर वील आपको जस्ट इसके अंडरनीत आपको स्टील वील में दिया गया है विद टूल किट और इसमें आपको प्रोवाइट क्या गया है बियसिक्स कंप्लाइंट 1.2 लीटर 4 सिलिंडर कापा पैट्रोल इंजन जहां तक पावर प्रफॉर्मेंस की बात करें तो 82 बीस्वी की पावर 6,000 आर्पेंपे और 115 अनम का पीक टॉक जनेर करता है 4,200 आर्पेंपे ट्रांस्मिशन की अगर हम बात करें तो 5 स्पीड मैन्वल ट्रांस्मिशन दिया गया है माइलेज की अगर हम बात करें तो कंपनी क्लेम करती है 20.35 की एंपेल की माइलेज सेप्टी फीचर्स की अगर हम बात करें तो हुन्टए आई ट्वेंटी में आपको मिलते हैं 6 एया बैग ABS with EBD Electronic Stability Program Vehicle Stability Program Hill Hold Assistance Reverse Parking Selsers Reverse Parking Camera Seat Belt Reminder Driver Site and Co-Passenger Site Push Start Stop Button Keyless Entry Isopic Child Seat Anchorage Pre-Tester and Force Limiter Seat Belt Engine Immobilizer Front Impact Beam Side Impact Beam Anti-Tap Device Speed Alert System Speed Sensing Autodore Lock Impact Sensing Autodore Unlock जैसे Premium Sift Features Provide किये गए हैं ये ती दोस्तों आल न्यू हुन्डे I20 Sना Optional Variant की Complete Walk Around Review आपको कैसे लेगी नीचे कमेंट सेक्षन में जरू बताएगा और एक लाइक तो बनता है आज के लिए बस इतना ही मिलते एक नई वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू धन्यबाद जय हिंद